अब तक जितनी बी बात निकलकर आई है सब में यह İyi डोसरी की नहीं या निइस को क्रोस्तोन सत्रू करके बोला जाता है यहां आज सभी के माईक खुड़े रहेंगे मैं कॉंसेप्ट को 30 सेक्ड में खतम करूंगा और उसके बाद एक प्रेसंट के बदले में आप उद जवाब देंगे हैंड रेज करकर एक साथ नहीं देंगे आराम से बात करेंगे और एक एक व्यक्ति जो हैंड रेज करेगा जिस नमबर से उससे वो जवाब आएगा जवाब बहुत सौट में आना है कंसेट यह है जुड़ना है और जोड़ना है जुड़ेंगे और जीतेंगे कंसेट आज का पूरा हो गया अब मेरा सवाल आप से है आपको जुड़ने से रोक कौन रहा है आराम से आप एक मिनट दो मिनट तीर मिनट चार मिनट से हैं और यहां व्याख्या नहीं करनी है यहां नहीं करना है आपने यह बताना है अच्छी तरह सोच के कि आपको जुड़ने से हम सब को जुड़ने से कौन रोक रहा है वो जो कौन रोक रहा है कौन है वो उसको identify करना है उसका पता करना है जो व्यक्ति जितना सोच सकता है आराम से सोचे हाथ उठाए आज नहीं पता सकता है तो कल बताए उससे हमें जुड़ने जोड़ने के concept में आगे और क्या-क्या करना है क्या-क्या दिक्कते आने वाली है क् फाइदा मिलेगा तो एक घंटे तक मीटिंग मैं ही चलाऊंगा आज का यही कंसेप्ट सबसे पहले आरे मित्तल जी बताएं जोने से कौन रोक रहा है और भाशन नहीं होगा भाई यह द्यान अखना को रहा है आपको कोई नहीं रोकता है हमारा खुद का एजिटेशन है जो बरसों से हमारे अंदर जो है ना गुसा हुआ है वो उसको दिमाद में लगा रहता है कि अगर हमने यह सब किया तो कोई हमको क्या कहेगा मतला आपका कहना है कि हमें कोई बाहर का व्यक्ति नहीं रोकता है हम खुद रुके हुए है ठीक है ठीक है धन्यवाद जी बताएं सब्सक्राइब जो देखता है और मैंने जो सुना है और मैंने लोगों से बात कर रहा है तो उसके अकोडिंग मैंने जो में जो एक्स्परेंस है उसे में देखा है हमें कोई नहीं रहा है रोक नहीं रहा है हम अपने अपने आपको रोका हुए ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद सर चलंजी चलंजी बताएं सर जैवीन सर बोलिये सर बोलिये सर हमें कोई नहीं रोक रहा है जो भी मिला हमें फिरी में मिला नहीं साहर की बतौलत नहीं अभी बहुत नहीं करना है जब कोई नहीं रोक रहा है तो हम रुके होएं क्यों है बस ये बताना है आपने रुके होएं नहीं है रोक सिर्फ यह जो हमें फिरी में मिला ना उसका अहसास नहीं हमें हमें जोड़ने से कौन रोक रहा है हम जुड नहीं पारे सारे खट लोकता है बाकि हमें कोई नहीं रोकता है मन रोकता है यानि कि हम खुद अपने मन के द्वारा रुके हुए हम चलना हम इखटा नहीं होना चाहे थी ठीक है और धन्यवाद सर्थ भूद सिंवन्गल सर्टी बताएं सर हम जिस दिन नीजी स्वाथ रोकता है ठीक है सर आजी कुली सर बताएं सर तो अपना अपना नहीं तो अपना अपना आंका नहीं अपना आंका भगा राया हमें ठीक है थीक थीए धन्यवाद सर कासी नाथ पाल सर बताएं हमारे शाप सर जो हमारे बीच में कुछ संगठन है वो हमको रोक रहे हैं चुकि वो चाहते हैं तो आपको लगता है कि दूसरे लोग आपको रोक रहे हैं और आप उतकी वैसे रुके हुए है ठीक है सर रुके तो नहीं है हम तो खाम कर रहे हैं सर लेकिन दिक्कत हो ठीक धन्यवाद काशिनासल जी सर वरंसिंग सर जी प्लीज बताएं हमें अपने आपारी रोक रहा है हम खुद ही रुके हुए हैं हम जो है जो बाबा साहिब की शिक्षा थी वो हमने सही से नहीं ग्रेंड की इसलिए हम रुके हुए अब भी नहीं है कि हमको को बाहर का व्यक्ति नहीं रोक रहा है हम खोदी रुके पड़े हैं तीक सर थेंकि वरे मच डॉक्टर जबर सिंगी बताएं सर अब और अवा सा जो से बोनिया साथ हा रही है तो हम जो मोनलिवास हैं सर हम मोनलिवास को हमारा इतियास ही नहीं है इसलिए लोग जुनने से रुक है है अपने इत्यास को ही नहीं जानकार ही है या अपनी जानकारी का भाब जी बिरकुल जानकारी का अब हाब है हमां जैसे आप लोग प्रियास कर रहे हो और लोग कर रहे हैं अगर इस तरह से होते हैं तो जानकारी बढ़ती रहेंगी बात करनी है वह अभी प्लोगी बहुत साई हैं आपका धन्यवाद सब्सक्राइब करें अब करेंगी अब करेंगी किसी को भी कोई व्यक्ति नहीं रोग सकता है अगर उसे हम चलना चाहें सब्सक्राइब करें अधिकतर लोग यही बात बता रहे हैं कि हम खुद रुके पड़े हैं कोई नहीं रोकता हमें जी पहुमत यहीं कह रहा है राम जी परसाद सर बताएं सर तो हमारे अंदर कमी है आत्विश्वाज कमी है कुछ लोगों में जागरुकता भी कमी है लोग अपने आपको बदलना नहीं चाहते हैं लोग सोचते कि जहां हम हैं वहीं ठीक है अच्छा सर जिन में जागुता आ गए हो जुड़के क्या जी सर मेरे अंदर सर जगता गया तो जुड़किया ने मैं तो राम जी परसाद सर आप से पूछ रहा हूं जो इतने सारे यह लाकों की संग्या में जगे पड़े लोग है क्या वो जुड़के बाइतना सा पूछता है हाँ या ना कर देते बस जैक दन्हेबाद सर आ गताए पी स सरे क्या हम समाज को तीन बागों कर देट किसान की अलब समस्या की ऐलब समस्या की ऑचवार पी तीनों की एक Morgen सब्सर्डय जी हमें तो दरसल क्या लेक्षर नहीं होगा अभी सिर्फ आप इस ना हमें जुटने से कौन डोक रहा है सवाल है हमारा जो यह प्लेट फार्म है इसमें कुछ डाउट्स है बस नहीं डाउट्स की बात तो हम बात में करेंगे अभी तो सिर्फ आप ने तीन देर सोचा समझा है कि हमें जुनने से कौन डोक रहा है पूरा भाशन नहीं है भाशन तो बहुत लंबा हो जाएका जरे इस तो तीन त्री घंटे का बोलेगा राइट राइट सर्व सबस्द्स मैं आप से बात करता हूं बात इसको थैंकि सब्सक्राइब अशोग बहुत कुड़गां से सर बताएं जैभीम सर इसके लिए हम खुद स्वेम जी में वार हैं खुद है सर जोडने में लोगों को इस नहीं सरमात कि दूसरों को बताने में कौन से एप्ट तो इसके लिए हम खुद जी में वार है थेक्ट सर थेंक्यू अ मनिलाल बंजारे सर जैभीम सर जी जैसमीधान सविंधान की प्रति अग्यांता राजवितिक स्वार्थ और हमारी समर्पड की कमी के कारण रुका हुए तो आपना तीन बता दिये सर अग्यांता है आपको लिए दान की कमी है और समर्पड नहीं है जी पताएं जी नमवद्धाय मूल लिवासी है अपने इतिहास से अन्विग्य है अग्यांता है जुड़ पार रहा है जी जी बिल्कुल अग्यांता है जुड़ी दॉक्तर एम के बर्वा जी सर बताएं सर मेरे इस बारे में एक विचार है कि आज का जो समय है बहुत ही कॉंपटेटिव है और हमें उसके लिए तैयार होना पड़ेगा और हर चीज में यह तो आप यह तो सर आप उपाए बता रहे हैं मैं तो अभी सिर्फ यह पूछ रहा हूं कि हमें जुड़ने से रोख कौन रहा है है हमारी अग्यांता अग्यांता ठीक है सर थेंक यू आ चंजी लाली चंजी लाल सर बताएं हां सर सभी को जैभिम नमव बुद्याए आपका जो कोश्चन है सर उसका मेरे पास सरब यही है कि हमारी पहली पर्थम जो है अग्यानता और संगठन की तागत को ना हमारा एम रोकता है और कोई नहीं रोकता है अब में जुड़ने से हमारा एम रोकता है और दोर पर फिश्चन है एम रोकता है सर ठीके सर थेंक यू बज़िमाच महिज बाबु आगरा से जी सर बताएं महिज बाब अपना वो को लिए माइक खोले सर माइक को लिए सर माइक सभी समानत सातियों को जय वीम जय सम्मिधान एक्षली हमें तो कोई नहीं रोक रहा जुड़ने के लिए लेकिन इतने गृपों से लोग जुड़े हुए हैं उसका वो एक इशकचाट वो है आपस में इसलिए भी नहीं जुड़़ा है हमें कोई नहीं रोक रहा है हमें कोई नहीं रोकता है ठीक है ना यानि हम खुद रुके हुए हैं जी बिलकुल अभी confusion में मतलब इतने गृपों से आद में जुड़े हुए हैं चोंकि अगर हमें कोई नहीं रोकता है तो इसका मतलब हम खुद रुके हुए हैं ना दो मैंस अपना माइक वोने सर अपना माइक वोने अपना माइक वोने सर ग्यांता और पर्तवर्श्ट वावना है कारें तोकती है अब जो लोग है रेजने करना चाहे वो लिख भी सकते हैं अब उसमें क्या वोलते हैं इसमें चैट में ठीक है सर अधुट नसीमुदीन अंसारी सर बताएं सर अधुट नसीमुदीन अंसारी सर अधर जैसा निए तर जो अस्तितो यानि युद्ट रेंग ताकत को कोई प्रक्ता नहीं करना है यह तो मैं आवाज नी संबार हूँ आपकी आवाज आनी रही है है हमारी अग्यानता बोले इंग्नोरेंस ताकत को ने समझ रहे हैं हम अग्यानता है सुबाज बंबन कर सर बताएं सर जी सर हमारा एगो हमारा विचार हमारी अग्यानता और सामने वाले का बिस सेम पोजिशन है जो हमें आगे बढ़ने से रोपता है तीन चीज़ आपने सर अध्यानता एगो सामने वाले की पोजिशन समझ और सामने वाले की तीनों से पोजिशन सामने वाले की समझ ठीक है थैंक्यू कि यह आवाज मजे नहीं आ रही या सब्सक्राइब करना हमारे लोग अध्यानी है सर मेरत मायक तो खुला हुआ है ठीक है सर आ रही आवाज आ रही ठीक है थैंक्यू हरे मैं सर आ जग्दी जुगे सर बताएं जुगे सर हाँ जैभीम सर बताएं सर बताएं सर हाँ मैं सर ये मेरे जो दिमाग में जो बात आ रही है ये आ रही है कि जो हजारों साल का जो पड़दा पड़ा हुआ है न हमारे जो नकली हिंदू बने हुए हम अग्यान तक है इसको एक सब अग्यान तो वो निकलने नहीं दे रहा है क्योंकि धर्म है यह जो लोग है कि हमें बूदिश्ना बना दे ऐसा लोगों के दिमाग में बात है कि जो हमारे जानकारि नहीं है हमारे लोग ऐसा इसा नहीं जुड़ता है सोधीर कुमार सर बतायांगे, सुधीर कुमार सर सr सभी को जईबहें हमारा एहम है जो हमारे को जुड़ने निन दे रहा है और कोई रोक रहा है यानि कि कोई बाहर का है मैप खोली से अपना है माइक खोली है माइक है हमारा हेंकार खुद का हेंकार दूसरा है हम आ गया है हेंकार एगो आ गया ठीक है सर और जांकारी का भाव और सामने वाले का जो जब आ रहे हैं वो सब किनी चीज़ आगे हैं ओके सर थैंक यू बरे मच आ नंदन सिंग जी बनाएं सर जी सर नफरत का नजरिया भी है सर यह को प्रतिश्था पैसा उसका अभमान गमंड यह भी है ओके सर थैंक यू बरे मच नामभी शिंग बहुत जी पताएं सर जी आप सभी को लोगों के पास में इतियास की जानकारिया नहीं है जानकारिय ना होने के अभाव में वो समझी नहीं पाते की जाना का है वो करना जी अग्यानता जी थैंक यू बरे मच सर इस्पोक्स यह लाल समण सार सूरस से मन रोक रहा है मन नहीं बना पाएं जोड़ने का मन रोक रहा है वेरी गुड जी सर थेंक यू अ बचलार की बताएं सर हम एपनी गुलाम है हमें एपनी गुलामी का अशास नहीं है जानकरी का अशास हो जाएगा कोई रोक नहीं पाएगा जानकरी का वह रहीं का सकते सर थेंक यू अरे मच अ बहन जी गीता कोरिया जी अजी बैसाब यह न जाती बाद है इसका में कारण जाती बाद यह आम जाती नहीं एक दूसरे के पास हम आप अपनी जाती में सिम्टे में तीके थेंक यू इसके बाद है बालचंद बहुत सागर से हैं किसे पताएं सर जी सर मुझे जो किसी से जुड़ने से कोई नहीं किकट्तिकत रुकते हैं के करण में जादा लोगों से नहीं जुड़पा रहा हम जुड़ा तों कि बहुत से लोगों से तो कि थैंक्यू सर थैंक्यू आ अनुद धहिया जी बताएं सर जी सब्सक्राइब है सर यह अपने जो लोगों को मैं जूड़ने का नहीं कानव उस्टरा अग्यानता है कि राइट इंफॉमिशन निये लोगों के पास यानि अग्यानता है जाने का भाव है जी सर क्योंकि जह कि बात करते हैं लोग एक जात्ती की बात करते हैं ऐसर बोसर आप दुबारा आगे निम्बर पर एसर बोसर आपके हैंड़े दुबारा से है सुरेश बराजी हिसार से बताएं सर जैबिम नमौदा सथ सर मेरे साफ से जो डिजिटल आजकल जमाना उसमें जानकारी कर तो कोई अबाव नहीं है सिर्फ हमारी जग कमफर्ट जो नहीं हो ही हमें रोक रहे हैं यहां जी सर ठीक ठीक हमें जो विलास्ता मिली हुई है जो ब अब विनोद कुमार विनोद अहिरवार सर जी सर नावदा सभ्ट जाविन सर्थ सर मेरे साफ से तो मैं लगता है कि लोगों का आहन और लोगों की अग्यानता और उनके अंदर जो डर बैठा हुए मनुवाद के पिती कहीं वह मान नहीं दे क्योंकि गवाद्वाद के डर में इसे लोग जुडते लिए दूर रहना च जुडते लोग को सब्सक्राइब का ठीक हो के सब्सक्राइब करें जैसे जानकारी का वाव है लोगों को इतियाज नहीं पता अपने महाप्रुशों का सब्सक्राइब में हमारे लोग जुड़ेवे हैं और अपने ही लीडर्स भी उसमें गदार है सब्सक्राइब के जो अध्यक्ष मनें वह भी गदार निकले सर उन्होंने भी समाज को धोका दिया है और सब्सक्राइब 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 अब आज चुके लगए लगए अब हम से बस अब हम आई एस बन चुके डॉक्टर इंजीनर आई पर आई पर बन चुके अब हम से अब हमारा कुछ निए सब्सक्राइब सब्सक्राइब अब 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 सब्सक्राइब लेकिन पहिंजी आपकी अवाज करें नहीं आ रही है बोलिये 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 मुझे किसी नहीं रोका और पूए नहीं सकता लेकिन आपके वाज किरिया नहीं पारेगे आप चैट बॉक्षों डाल देंगी कि आपको जुड़ने से किसना रोका हुआ है तो अच्छा रहेगा अच्छा बताएं सर अच्छा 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 लग रहा है कि हमारा जो समाज है ना सर तो अपने ही लोगों के द्वारा ये काफी सताया हुआ है या पलपल पर या पक पर जो है अपने ही लोगों से काफी ठोकर एक खाया हुआ है इस वचे से शायद लोग नहीं कर पारें कि बिलिंग किस पर करें सर अब विश्वास की भावना है विश्वास नहीं है ठीक है सर अब बिभारानी एंड अरुन कुमार मुचफ़नेगर से पता हैं सर जी सर हमें कोई डर यह मैं तो जुरा हुआ हूँ लेकिन हम एक गुलाम प्रविती के समाज के लोग हैं इसलिए हम लोग लरना नहीं चाहते हैं अब जो लोग हम हैं सारे सारे वो तो नहीं चुल पा रहे हैं मगर आपने कहां कि जुड़े हुए हैं ठीक है सर यह पॉजिटिव बात है लेकिन गुलाम प्रविती के समाज के लोग है इसलिए लरना नहीं चाहते हैं गुलाम प्रवती है ठीक है सर थैंक्यों वरी मच्च अब बताएं डॉक्टर बहादुर सिंपलाम बता दिए बताएं सर मेरा विचार है जो पढ़े लेखे लोग हैं सभी जावरू के जुड़ना चाहते हैं ऐसा कोई उनको पात दवाब नहीं है कोई उनको रोक रहा है लेकिन ऐसा हो सकता है को समय की व जिननों को मैंने जुड़ा है वो जुड़े हैं और इंट्रेस्टेट हैं पढ़े लिखे लोग हैं सब इंट्रेस्टेट हैं किस बे कोई दवाब नहीं है मतलब यह कि समय का भाव है जी समय का भाव ठीक है सथेंगी वरे मच आज सुरिंदर सुरिंदर पर का सर बताएं जिस जैविम सार नहुंद हैं सर मेरा मनना है कि अज्ञानता एहंकार आले से तो सेवर है सर इसके सांसर दढ़ इच्छा सकती में कमी हैं सर और हमारे समाज ल दढ़ अप्राइच और थे उच्छा सा रखने में दो बहुत बड़ी कमी है इस तेंकिए विश्य संग दहिया इंकार और अजयानता जी सर में अपने गौरव इतियास की जानकरी नहीं है जी और जुड़ने के फायदों को नहीं जान पा रहे हैं लोग उन्हें लगता है कि संविधान कैसे बदल सकता है और हम हमें जुड़ने की जरूत नहीं हमारे से संगठन है तो में कारण यही मुझे लग लग रहा है कि संगठनों में अभी भी लोग बटे हुए हैं तो वो एक दूसरे से connected नहीं है ठीक में जी आपने कहा गौरव जो गौ इड्वोगेट राम चंद्राजी गुज्रास बताएं सर्व। यह सर जैविंसर सर्द दो चीज एस सब एक तो इंटेंसिटी की कमी वह इंट इंटेंसिट्टी अमारे जो प्रेप सांच लाइस की क्मी है हमें जुडने प्रावलाब लिए और होना पड़ेगा काम करने के है आप यह कर रहे हैं कि हमें एक तैसे मारक होना पड़ेगा जुड़ने के लिए हमें इस इस प्रेटफर्म के इसटी हमें ने समझपा रहेंगी लोग की इंटेशिटी कितनी है हमारे बहुत लो है ठीक है सर यह सब्सक्राइब बड़ोद्रा से बताएं सर हमारा कॉंसेट क्लियर हुआ हम तो जुड़े हुए हैं लेकिन हम अपने में जुड़े के बाद प्रचार प्रसार हम कोडरा करेंगे तो जुड़ेंगे लोग कि कि हम निकर ने कर Felix लेकिन पीर मती सर्सतरवाजी बता रहां जी तो अपना इत्यास तों बिलकुल नी जानते अंज्यानता हो गई और जा करएई और वो आज में जी रहा हैं, सोच रहा हैं कि हमारे पास सब कुछ है, आज हम डॉक्टर निंजिनर हैं, जिनके बच्चे बनेगे, विलास्ता में आगे आज के हिसाब से, उन्हें जरूत नहीं है, तो वो आगे के बारे में उनको पता ही निए कि हमारे साथ आगे क्या होने व विद्या बहुत सिर्शा से, तो निए भी नो मत बताया हैं मैं जी, मैं बहुत आगे गट्या, नहिधर की राजनिती करने वागे लोगे हमें रोगते हैं जुनने से, इस में स्वारती हो गया, एक दुष्ट हो गे? दुष्ट ह फी हो सुआर थी दो बाता हो गए? दोस्त कि लोग और वॉश्ति लोग हां एंजा कि अजी आनली में अजी कि लगत दिली से बनाएm सर हम हमें न संग में कितनी शच्ती होती हैं उसकी हमें पहचाम नहीं है उस आमें एसास नहीं है कि मिलकर रहने में एकटे रहने में हम कितने ताकतवर बग सकते हैं उसके उसकी हमें बिलकुल भी मतलब एहसास नहीं है उसका जोड़ने का फायदा नहीं पता हमको संग में रहने में किपनी ताकत होती है उसका नहीं पता हमें या उसका एहसास नहीं है तंग की ताकत का पता नहीं है ठीक है सर जी सर ठीक है लाडू बोजी बताएं सर बुली सर पस्ट तो है अग्यानता और दूसरा है हम किसके साथ में जुड़े वह इमांदार हो जैसे बाबा साप की जैसे हैं इमांदारी कमी बोलने है जी हां इमांदारी की कमी ठीक है सर तीसरा है त्याग सर त्याग नहीं है त्याग की भावना नहीं है ना जी सर ठीक है सर ओके थैंकिवरें इंजिडियर देवलाल सर बताएं सर एक हम आग्यानता की वज़ा से नहीं जुड़े दूसरा जो दूसरे सद्रम जैसे यहां पर बताया जाता है हर रोज उनतीस लाक हमारे संग्धन है उस गंफर्ट जो उनमें इतने राम से बैठे कि छोड़ना नहीं चारे या दूसरे सब्द में यहां कि हम उनको कन्वींश नहीं कर पा रहे हैं तो यह बड़ी दिक्कत आ रही है उन जिस संग्धन में बैठे है उईजली उचोड़ना नहीं प हुआ है बोली दॉक्टर आशूंगी बोली सर मैं मुझे ऐसे लग रहा है लोग तो हमारे साथ जूड़ रहे हैं लेकिन वह एक ही पूछ रहे हमारा गोल क्या है हमें गोल देना पड़ेगा हमारा सेट करना पड़ा पड़ेगा गोल और हर किसी को वह साध्यता के तरफ ले किसे नहीं जुल पा रहे हैं इतना सतर साल का टाइम हो गया उनके का कारण पूछ रहे हैं यह जो कारण तो आगया सर देखिए हर कोई अपने आप में रिजर्व माइंड रख रहा है वह सो सब्सक्राइब जो जो एसा सतर साल में जिन लोग उन्हें काम किया है जो उन्हों प्रक्राण वावा कोई देखिए है कि सोर जा रहे हैं हमें इनके बात नीकाल रहे हैं जो हमारे जिटने भी जुड़े हुए लोग हैं कि वह कहां का क्या क्या समस्या face कर रहें वो पूछ रहे हैं अभी तो क्लियर होगा यह दाड़ी वाला बाबा एका दे दिन रात को बारा बज़े आके हमारे सभीदान को फेग देगा और मनुस्मूद लगुद करेंगे आज तो भाश्रक अभी समय में अभी बचाना है सभीदान बच्चा तो आप हम सब बचेंगे हमारे बच्चे बचेंगे हमा खबा यूद लाव लेता है उनकाह ले लेते हैं कॉन मुझे ने के लिए थैंक यू धैंक यू राम फोइना जैस्वार ना चैस्वार बता है इस आर्खना शरानके मर्श पता हे लिए है अब कि है आप अपना यह निकाल दीजीbu यहां तक समझमाया अगर आप लिए समर्संग में क्यों नहीं होते हैं हम उसकी बात कर रहे हैं कि 70 साल में जो साली लोग है वो जुड़े क्यों नहीं है उसकी बात कर रहे है कि अच्छा समरसंग की बात नहीं ए तो उसके सारे बुत के सार बहुत सारे कारण है जो बता चुके लोग उने से अगर कोई नया है तो बता दीजिए हैं तो हम लोगे में जैसे हमें कोई अपर करो फादा किशुल दूसरा निया मिलने वाला यह जबता को समझके बार्टाइब अपने पने फादे के लिए है जब तक फादे लिए जोड़े की नहीं लोग सिद्धाद कामले जी बताएं सर सिद्धाद कामले सर सिद्धाद के लिए कोई दिक्कत नहीं है और मतलब एक तो समन संग जोडने के लिए ना तो हमने आपने हमको नहुता भेजा था ना हम आपके पास में कोई अरजी लेके आये थी कि हमें जोड लीजिए लेकिन हम आपके साथ में कनेक्ट हो गए है तो यह सबसे पहली बात हो निए कि लोग जुड़ते नहीं है यह सवाल ही हमारा गलत और रही बात दूसरी कि बाके के लोग क्यों नहीं जुड़ते हैं सवाल यह पूंझते हैं तो बना है उन्होंने आपने मत बना लिए है मठाधी है और मठाधी पती बनने के बाद में हो आपने सक्षैक् मरल दो जोनने वाले लोग मोझों के अलगे यह सर ओके थैंक नजी जीरो परमखो भुपे सर बताएं सर परमखोपे सर जी सर मैं ऐसा मानता हूँ के जो दो कारण मानता हूँ उससे जो सब से महत्वा का कारण है सब से IMPORTANT जो तुकि यह सतर सालों में जो हमें धुक्तिविशन मिली है वह लेकिन यह राइट्स के साथ हमें आप प्रति हम जागरुप नहीं इसलिए हमारी ड्यूटी पूरी नहीं कर रहे है इसलिए हमें जूड़े नहीं और दूसरा जो है वह है ऐसा में जुढ़ने का दार्व पर शर्चा नहीं करते हैं सर सो एकन कर के पूछ से बने कर रहें 00.'' और एक हमें ऐसा मजदन सीची ने हम जी जी तो यह समवेदर शिलता जो है तो उसका जो है तो उसका मैं ऐसा मानता हूं कि हमें लॉसे पता है फिर भी हम नहीं जूड़ा बात सिर्फ दो दो आपने चीजे बता दी कोई तीसरी नहीं नहीं और तो कैसे प्चलटा बात में करेंगे सर जी जी ठैंकियो थैंकियो रतिलाल देसाइज सर आपका तो बहुत experience ने बताएं सर माइक खोली सर माइक खोली माइक बोली सर हम लोग आई मोड से भी मोड में नहीं आ रहे हैं अच्छा आई तो बहुत वह नहीं हो रहे हैं आइसे भी में निकडवत हो ए दुसरी बात कि जो दे ही है हमारा तो उसके प्रति समर्पन भावना कर्मत्ता की कमी है और हमारे लोगों में प्रति सारी प्रति नहीं है ठीक ठीक उद्देश से के पिर्टियम सीरिस नहीं है अच्छा इसमें जितने भी बात आ रही है एक बात बड़ी कॉमन है कि जितने भी लोग कह रहे कह रहे कमिया सब हमारी ही है कोई दूसरा नहीं रोक रहा है हमको यह ध्यानक ना सारे सारे यहां जो 255 लोग बैठे हैं जिसको बोला जाता है वो नहीं है कहीं भी अभी तक यह बात निकलके आई ए चलिए सर ठीक है थैक्ई वरिमक्च जन्मीर सिंग टॉंक बताएं सर बढ़े पताना चाहता है तो कुछ था सर आप हैंड नहीं से अरे आप तो नियम तोड़ रहे हो यह नियम तोड़ा है बोलिए क्या कहना चाहते हैं आप सर असिच्छा और आंकर असिच्छा और आंकर असिच्छा असिच्छा कौन सी है किताबी ग्यान वाली अश्र ग्यान वाली है या जो समझदारी वाली कौन से असिच्छा है इत्यमस्दार ही ज्नवाली ज्ञान वालय ताग अज्ञान है और आंकल ठीक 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 है धर Thank You very much रण मशीं टांग जी बताएं अपना माइक खुलिये रण मिशीं टांड ढी रण आपका माइक खुला ता फिर बंद हो गया दुबारा खुलिये दुबारा खुली सर कोई बात नि जब आपका माइक खुले तो आप आ जाना अच्छा खुल गया बुली सर बुलिये सबसे बड़ी बात यह है कि हम दोगों का एहम टकरा रहा है क्योंकि अब तक हमनों ने मंच पे बैड़े हैं और मालाएं पहनी है यहां ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है एक करण यह है दूसरा यहा यहां की बात नहीं कह appeal दे क्यों नहीं जुड रहे हैं यह तो संख्या जब हम अगले दिन चेक करती हैं तो साथ सो आथ सो नो सो हो जाती है कई बा divisक हो जाती है कई लाने सो फॉन हो झाती यहां तो हमारी Jags क्योंकि हमारे पास में में पावर कम है जो तो बहुत लोग रहे हम इतने अ कुझने खेज रही है हम यह कह रही है सतर साल में जो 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 लोग है वो नहीं जुड़ पंढ़े ऊसंस कौन रोक रहा है सर समाज के पिर्ति समर्पण की भावना हमारे अंदर से गाएव हो चुकी है यानि कि समर्पण नहीं आपकी थीक है ठीक है ओके थैंक यू आ नूतर बहन जी पताएं सर बहन जी आप पताएं जैभीम नमवगुद्धा है अ मैं तो जुड़ी हुए सर अंद लगता है जब मैं जोड़ना चाहती तो उनका ही अहम है मुझे जोड़ना चाहते तो पुराने शुद्ध कर एक गुलाम गिरी की बावना है अंदर अभी भी बस यह दो तीन पॉइंट में नहीं है दो बाते मुझे आप नहीं है एक शीलाचरण उपर तो बाते बताएं आपने एक तो क्या बोलते हैं धंब में आशनी कमी है और दूसरा क्या प्राणे संसकान नहीं जा रहे हैं बिलकुल सर थेंक यू ठीक है बहुत जी आपको खुला के माइक गोपाल बहुत सर बताएं आप गोपल बहुत सर में लोगों में नसा है पैसे का नौकरी का अच्छे मकान का अच्छे सोरत का यह नसा जब तक रहेगा नहीं जुड़ताएं इसका मकान का पैसे का तागत का हर चीज का जो नौकरी का दौलत का नौकरी का इसका नशा है ठीक है सर थैंक्यू बरी मुच डॉक्टर हीरा सिंग जी प्लीज बताएं आप बताएं सर मैई खुली है सर मेरे विचाड से सर ना जूनने के ना जूनने के काराण पहला कारण है इत्यास के भाव में अज्यांता होगी सर इत्यास के भाव में मनवादी धर्म की मानसे गुलामी नमपर दो है अभी वी हम लोगों में जो है मनवादियों की प्रतिकिर्या का भै यह लोगों में है डर है डर तो अभी बताया ठीक है सार ओके थैंक यू एरी मच प्रेम चंद्रा सर बताएं आप बताएं है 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 हमारे तो विचार से है पहली बात तो समाजिक टसन की कमी समाजिक टसन और दूसरी समाजिक टसन की कमी सर वो थोड़ समझाओ यह तो नया सब्सक्राइब क्या होता है जो समाज की प्रती दर्द होना चाहिए उसकी कमी समाजिक मंदारी की कमी समाजिक टीक है सर ओके जो जात बहुचन को जुड़ने नहीं देता जाती जाती पहले से सब्सक्राइब कर दो रिपीटी हो रही है यह जो नहीं बाते हैं उनका पता चलता है कि यह जब तक आप पावर में नहीं आता है तब तक वो लोग आप से जुड़ेंगे नहीं इसका मनलब यह है कि कमी है यह राजा बनने की के में जिसके हाथ में पावर है चाहे वो कोई भी हो तो उसके वो तलवे चाटने को भी तयार है ठीक है राजा ने होना कमी नहीं होना यानि पॉलिटिकर पावर नहीं है और वो लोग क्विक रिजल्ट चाहते है यदि आप में से कोई प्राइम मिनिस्टर बनता है आज तो इमेडियेटली आपके साथ जूड़ जाएंगे लोग तो यह पहले अंदा पहले मुर्गी की कहा और दूसरा जो जो शेल्पिशनेस है तो सब लोगों ने बता दिया है और लोगों में करप्शन की भावना है करप्थ है मतलब जो किसी ने अभी पहले बताता ना धम्मा चरण नहीं करते है तो यह ऐसे तिंचार पॉइंट से हैं और दूसरा और यह है डेडिकेटेड लि लेडर्शिप कोई दिखा देता है कि हम एक दम बाबा साथ के जैसे ही है तो सब छोड़के वह आपके पिछे आने की तयार है व्यक्ति चाहिए एक तगड़ा व्यक्ति चाहिए ज़िए यह यह ऐसा ऐसा ऐसी प्रतिभाशली या ऐसा इंटेलिजेंट या नालेजियेबल क कि जिसको सब कुछ समर्पित करने को लोग तयार है ऐसा आने के लिए लेकिन वह तूटने का जो प्रमान है वह ज्यादा है ठीक है सर ठीक है सरोके सर ठीक के मुझे अजय बने के लिए इन बाबा साब ने बिला न बाबा साब की वजह से यह दि बाबा साब नहीं होते तो हम नहीं होते ना, तो इजीली मिल गया लोगों को, तभी सब पैसा, प्रापर्टी सब आ गई, और दम्म के तरफ उनका ध्यान नहीं है, तो एक जनों ने बता है कि दम्मा चरंता, दम्मा हमने आये नहीं बुद्ध का दम्मा, इसलिए वो लोग जूड नहीं रहे हैं, य क्योंकि जो संगटन अपना बनाता, इसलिए वो लोगों का वीश्वा सुद गए, मैं तो जूड़ी हूँ, चार पाच मैने से मैं तो जूड़ी हूँ, जो यहां जूड़े हैं, उनसे सवाल नहीं है, सवाल है कि 70 साल में लोगों क्यों नहीं जूड़े, उसका कारण करना है, इसको पैसे देना है, उसको तो लोग अभी पैसे भी नहीं देते, कोई भी कार्यकरम नहीं है. चंदे का और पैसे का करशन हो गया आपकी तरफ से, ठीक है, मैंने तो बामसेट में काम की हूँ, सर मैं कांशिरम जी से, कांशिरम जी के साथ में काम की हूँ, मैं, विजेंदर सिंग सूरा से, बताएं सर, जैभी नमो बद्दा है, तो कोई नहीं होग रहा है, लेकिन हमार इसले लोगों में नासंजी का कारण बहुत ज्याता है, कि ईजो लोग मिश्टे को भी को सपते यह भावा साथ को आपको जानते है फिर भी कुछ लुदyu्य, पर नहीं चल रहे हैं, तो यह सबसे बड़ा जो है नासंजी का ही और अग्ज्यानता का कारण वाद में आते है, है ना समझी है जैसे जो लोग जानते हैं फिर भी स्पार्थ बस दूसरे संग्ठनों में जा रहे हैं या उनको यह नहीं मालूँ है इसको मुझे खोते हैं मूरक हैं आपने दो सब्दों करें अग्यानता और ना समझी सब्देए एक ही मतलब है ना समझ कभी मतलब है और अग्यानता की काल सब्सक्राइब करें हैं टो प्लेवेस जो जांते हैं जैसे मैं हूं जानता He demands अग्जान है ठीकै सर पिक्पर पिताया है पताइं टूर सब्सक्राइब आगर मैं इस ग्रूप पे इतने बंदे हैं अगर मैं बोलू के मुझे अपने लड़के के लिए एक रिस्ता चाहिए या वो किसी गोले लड़की नहीं देगा अपनी उनका जो एहम है बटे हुँ है वह पहले से जुमारे आप आप इस ग्रूप की बात मत कीजिए क्योंकि आ होने वह तक रही है हाझी सर बिलकुल बिलकुल जब जब हम स्टार्ट कर देंगे तब ही हम जुना शॉट हो जाए आपकी तर्से दूटी बेटी का वहबानी वह इसनिए हम फेर होने बिलकुल सर बिलकुल विलकुल ऑकि सर उम्राव लाल बर्माजी बताएं सर बताएं सर मैं तो जुड़ा हूँ और कोई रोकता नहीं है यह जो आपने सतर साल की बात कहिए कि सतर साल में लोग जो नहीं जुड़ रहे हैं सबसे मोटा कारण कि हमारा कोई संचाल नहीं घूर हमारी संस्कृती जीनकर खतम कर दी ने तो मारी इसका अभासां के बाद कोई स हद ने होता तो हम जुड़े रहे आप आप क्या कै रहे हैं कई सर्सं देखो स हधी पीछे और एक होता है बना तो जुड़ना चालो हो गए न होना सार नहीं तो पर आपर बाबा साहब कोई लीडरिश्टिप नहीं कुझ मेना किया था है यह साहेल जैसी सब्सक्राइब गें दश्कम क्निकर से हैं लगते हैं पाइब इसे तो चारीज पचारास साल में सुनिल कुमार मेरा सर बोलिए सर संग की लिडर्शिप बोलिए सर बोलिए यह भी नहीं नहीं होता है बता है इसर मुखे कार्ण यह रहा कि हमारा समाथ बोट सद्धियों से अग्यानता मेरा एक तो अग्यानता हो गया और एक दम सका चौद आगे जी सब को अपने-पनी पड़ गे जी एक स्वार्थ हो गया और दूसरा यह जी जो लेडर्शिप है एक लीडर्शिप का भाब हो गया औ बागी जो लोगों ने बता है वह भी ठीक है ना दूसरा सब्सक्वात और हम सब्सक्राइब मित्र है राजेश कुमार परवाना से वह भी कुछ बताना चाहते हैं कि मैं उनको इंटूडूच कराइए क्योंकि इंटूडूच होना बहुत ज़रूरी नए आदमी का यह काम तुम बात भी कर लेंगे इंटूडूच कराइए सर उनको राजेश कुमार जी जी अपना परचह दीजिए सर ननी प्रेम नोंगर सी हुची आर जी मैं तो परियार से लगे हुए हैं परियार संदेटों मीटिंक करते है नहीं बरवाड़ा से बरवाड़ा मैं मलाव इस बरवाड़ा जिए मैं ओके ओके आपने कुछ कहना चाहते हैं आप ने सर मैं तो साथियों ने मलाव अपने डाक्टर पीवी सिंग है और मेरा साहब है इन्होंने बताया समन संग है जुड़ो अपना फॉन नमर लिखेंगे जो इन रसर चुरान में छहसो साथ है वह दिए यह बोलो कि छहसों साथ के बाद में नब्बै जीरो एक सट नब्बै जीरो एक साथ है इस फॉन पर लिख रखा है यह किसका है यह किसका रहा है इस सो दो अठाशी पिचाण में नहीं जूड़े रही है आप और क्या बोलते हैं औरों को भी जोड़िए आज करसल किया है कि कोंकि कंसेप्ट के लावा कंसेप्ट भी देते जा रहे हैं तो यह भी पूछ आज बाच बाच चलिए इसमें भाग लीजिए और बताईए ठीक है सर अच्छा लगा औरों को भी ज जैवी में बुद्जाए सर, मैं इतना कहना चाहता हूं कि सर, जहां तक जुड़ने का सवार है, 70 साल में, लोग अपने-अपने समुवों में जुड़ रहे हैं, कोई सामाजिक छेट में, कोई आर्थिक छेट में, कोई राजनितिक छेट में, कोई धम के छेट में, जुड़ लोग सबी सहमूख के लोग एक साथ जुड़ें और उसका एक काण हो सकता है कि लोग एक दूसरे की leadership accept ना करें ना कर पाना और एक दूसरे के साथ intimate ना हो पाना एक दूसरे की feeling को ना समझना उस format में ना पाना यह एक ऐसा हो सकता है आप हम यह नहीं कह सकते कि लोग नहीं हुड रहें जुड रहें अपने फॉर्मैट क्वाइब चुड रहे हैं ने जुड तो आज हमारी पॉलिटिकल पावल सुषल मतर इस्टिह से लीडर एक दूसरे को एक्षप नहीं कर रहे हैं उनका सब करते हैं रहा है अर। हम तो कर रहे हैं हम पूरा संबान किया तो सब्दाइब और ऩुरी रहे हैं लोग हैं दस बंद भीस लोग हैं वो जरूर ऐसे को अइंटिफाई करें पर लोग कुसे इसमें जतने सारे सीर्स हैं इसमें जो काम करता हैं वह रहां हूं किनी वेक्तियत काड़ों से लेकिन मैं साथ को सुनता हूं आपको करता हूं आपको दिल से सम्मान करता हूं एक अच्छा समू हमारा इस पॉर्मेट में काम कर रहा है और इक अपने पॉर्मेट को लुक्रेटिव नहीं बनाएंगे तब तक लोग हमसे आते रहेंगे जुड़ अधरबाद आयो यहां तो बहुत साथ लोग रुके हैं डिली में मीटिंग होने वाली है जिसमें हजार स्पोक आने वाले मैं मानता हूं आपको पता नहीं है काम कितना फैल गया है आपके आसपास चार मीटिंग है इसमें मार्च के अंदर जी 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 का एक समू है चितंद सब्सक्राइब आपको स्वागत थी जी तैंक यू सर इस तो थान सिंग अमरोह से बताएं सर अब बताएं सर नहीं बताएं सर बताएं इस मैं कह रहा हूं हमारे सब्सक्राइब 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 बत्मार में जी रहे हैं जी सर बत्मार में जी रहे हैं जी सर बत्मार में का हमें ग्यान नहीं है बहुत की चिंता नहीं है क्या लिखना आपकी तरब से कि भविसे का पता नहीं जी बविसे की चिंता ही नहीं अब बरतमान में जी रहे हैं ना हम यह थी करें आप ठीकर है ऑप जिए तक तक थे हैं क्योंकि जिनको चिंता होती है से उसे फिक्ते हो जाते हैं जाते हैं क्ल教 करते हैं — K porta नहीं है उस्के पता ना पीछे का पता है बस एसी चली जा रहे हैं मस्त हों गए । थीसे पहला सिंग फिए पहला सर पता है जी सर जै भी हम नमोवद्धाय बताएं सर आपके विचार रोजाना हम सुनते हैं और आपने आज जो प्रस्थिन किया है उसके बारे में मैंने ये सोचा है कि जिनको हमने पॉलिटिकल सत्ता समलाई है वो सत्ता सुक भोग रहे हैं वो समाज के प्रतिश समर्पित नहीं है और जिन पार्टियों के माध्यम से चुनके जाते हैं वो उनके एजेंट का रूप काम कर रहे हैं वो हमारे समाज के बारे में कुछ नहीं समझ रहे हैं ये कारण है क्या कि पॉलिटिकल जो अलग अलग पार्टियों में जो हम चुनके बेज रहे हैं वो उनके एजेंट के रूप में काम कर रहे हैं वो समाज के प्रती समर्पित नहीं है बाबा साफ ने जैसे कहा वह से लिए यह कटे नहीं हो पारे हैं कि अलग अलग पार्टियों में तुस्ट उपने डाल रहे हैं ठीक है तो जीरो थी सेवन वी तू जीरो थी सेवन से कौन है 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 इनका नाम नहीं आ रहा है या तो अपना वीडियो खूने नीरु सांगवान जी आपका सवाल था कि मतलब हम लोग अभी मतलब क्यों नहीं जुड़ रहे हैं हमारा के सतर साल से जुड़ने और जोड़ने से हमको रोख कौन रहा है जी बिलकुल सर यह मतलब मैं अपने पर्सनल अनुभाव के अधार पर कहना चाहती हूं मैं डाबडी में यहां दिल्ली मे टीचर हूं और प्राइमरी लेवल पर हैं सरम लोग जी सर तो मतलब मेरे हिसाब से हमारे समाज का एक बहुत चोटा सा हिस्सा है जो पड़ा लिखा या फिर बड़ा चेतन है इन जो बाबा साहब के विचारों के मामले में लेकिन जब मैं अपने परिवेश में देखती हू जहां मैं काम करती हूं वहां जो हमारे समाज के लोग आते हैं उनको सिरफ अपने डेली रूटीन में रोटी पानी जुटाने से ही फुरसत नहीं मिलती है तो हमें अगर मतलब उपर के पायदान पर जाना है तो मुझे लगता है कि पहली सीड़ी से शुरू करना होगा जो बिल्कुल नीचे के लोग हैं नीचे के तबके के लोग हैं बिल्कुल जो विचारे अपने रोजी रोटी में जुड़े रहते हैं उनको भी अवेर करना बहुत ज़रूरी है तो जब हम वहां कि पता नहीं के जुड़ना भी होता है यह साक्षरता का अनुब भाव है महां जानता लग है और यह जानका ही लोगों को जानका ही नहीं है को जुड़ना भी है यह सर्व जो फोड़े बहुत चोटे से भी लालच के चक्र में कि अगर हम यहां जाएं एक सब्सक्राइब बताओ कि आप क्या करना चाहते हो आप यहां ना दसल इस पीच नहीं चलेगी आ हमारे समाज के लोग जो है बाबा साथ में लिपते हैं से नहीं उनको समझ है कि उनको जुड़ना चाहिए जी अवेर्नेस की कमी है सर वहाँ पर ओके बेंजी ओके होगे जी थैंक्यू जागरूपता की कमी अंसर आज बहुत सिर्शा से पताएं सर मेरा यह कहना है कि मेरी समय की सवार्थी पन और मेरा एहंकार मुझे सुदीर राजिशी से जुड़ने से मना करता है समझे हैं नहीं मगर आप एक बाव बताओं कि अगर आप सुदीर राज से जुड़ोगे तो फिर 29,00,000,000 से जुड़ने में क्या घाटा है नहीं मेरा स्वार्थ और मेरा एहंकार आप से नहीं जुड़ने दे रहा नहीं तो ये तो अच्छी बात है कि अगर कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति से ना जुड़े ये तो हमरे लिए फायते बंन है आप ये कह़े हो कि मेरा एहंकार वमेरा इहованा इक ज्यांता सुदीर राजीक तो व्यक्ति है अगर उसे उसे तो नुक्सानी होगा उसे तो कोई लोगों के अंदर एक ही समस्या है कि मैं तुम्हारे कहने से मैं क्यों जूँए थे ना एंकार और स्वार्थ थीक है सार ठीक है यह यह समस्या निकल गया रही है बहार कि मत्थुरा परसाद भारती सार अप्रमाई खोले मत्थुरा परसाद भारती सार अप्रमाई खोलिए जैभीम नववद्धार सर बोली सर बोली सर बोली सर मेरे इसाफ से जो है यह आपका सतर साल से क्यों हम पीछे है इसका सबसे बड़ा रही हमें जोडने से रोक कौन रहा है सवाल यह है कि रोक रहा है सर हमारा जो इतिहास है उसकी बारे में सही जानकारी नहीं होने वाला अग्यांता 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 और जी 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 सर और और भावी सी में क्या होने वाला है इसकी भी चिंटा नहीं है जी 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 बहुत से कि राइट वीजन नहीं होना ही सब्सक्राइब अग्यांता नहीं है ठीक है गुरुचरन सिंग बताएं सर गुरुचरन सिंग गुरुचरन सिंग गायकवाड जेल सुप्टेंट सर बताएं सर बहुत धन्यवाद है और से वास्तू बदल दी है इसके लिए भी सादूबाद मैं जो जाना चाहाँ यह कर रही थी ने सर हमें यह उसके बाद हमें रहा है है वह ही आ रहा हो एक सिकनल लोगा पिर नीस सो पच्छतर से लेकर सन दो हजार तक हम लोग सटा के प्रती थोड़े लाला थो गये और हम लोगों ने कुछिस की के सत्ता मिलेगी तो हम लोग अब सकती साली हो जाएंगे और जोड़ भी जाएंगे लेकर सन दो हजार के समय बार हैं और धीरे धीरे में बहुत तासावान हूं कि अब हमारा जोड़ाओ बढ़ेगा और अभी जो लोग नहीं जोड़ रहे हैं उनकी ना समझी ही एक सब्व है और उसको लेके हम लोगों को काम करने की जरूत है धन्यवाद्यों सब्वाद। टयोके Hangi कि सब्विट लब कुमार बिस्वाद जी बढ़ाये हैं विपलाप कुमार विसवाद जीुली हुआ है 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 कि वाइव कुमार प्पायॆ जी बताया है कि आगू है पार निल्वार्ट श्र पिर पडिया लेके नहीं मुझकिल है पिर भी मैं बता रहा हूं कुछ पॉइंट्स रियल है जैसे एक एक है अज्ञानता और दूर दिरिश्टी की कमी उससे भी ज्यादा ये तो कॉमन है ही सर यदि ये अज्ञानता आप दूर भी कर दोगे तब भी आप नहीं जोड़ पाओगे सर उसका एक रिजन है हर आदमी क एक बिलीब सिस्टम होता है मैं यदि अपना बिलीब सिस्टम के अगेंस जाओंगा तो मैं भी नहीं जोड़ पाओंगा मगर यदि आपका बिलीब सिस्टम आपको सपोर्ट करता है आपका बिलीब सिस्टम वर्क कर रहा है कि मेरे को आपका बिलीब सिस्टम एगरी करता है कि मेरे को ये कान करना है तो आपको जुड़ने से कोई नहीं रोख सकता मेरे को जुड़े हुए मेरे और मिसेस को जुड़े हुए मातर पंदरा दिन हुए है तो हमारे जोडने का तरीका है हमारे लोगों को ये नहीं मालू है कि किसी के belief system के साथ work कैसे किया जाता है और उसको agree कैसे कराना है इस पर अपन इस पर सेपरेट बात कर सकते हैं तो यह व्लीव हैं यह संस्कार ही है अब्ही करेंगे तो मस्या सारी अब मुश्षारी आ गई है आंप भी सुनने हो हैं सारे सुनने पुछ यह सर इंजिनियर सब सबीर एहमसर बताएं सर इस अब इस अब इस अब बात है अनुबह तो आप से आप उसे बहुत कम है लेकिन देखा रहे हैं आरे से जब आए सब्सक्राइब करें अपना एक प्रश्ची वह तयार होंगे और एक नहीं हम यह पूछ रहे हैं सबीर सर यह पूछ रहे हैं कि हमको सतर साल से जुड़ने से रोख कौन रहा है आप आप जुड़ने का तरीका बता रहे हो हम कारण पूछ रहे हैं रोख कौन रहा है वो बताओ उस ब्रक्ति का नाम उस चीज का नाम बताओ उस विचार का भावना का या कोई चीज है तो जो सबसे बढ़ा नहीं बताया कि अधर बाट बाipt में करेंगें इस्ने पूछने पहले कि क्या है स्याम कुमार सर बता है सर पूर दो एक सबसे बड़ी खुशी की बात तो यह है कि फिलाल बड़ी तेजी से जुड़ रहे हैं जहां भी हम चारे है लोग जुड़ते ही जा रहे हैं और सर अब तक क्यों नी जुड़े उसका कारणी है कि जितने भी संक्ठन लोग चला रहे हैं जो चोटे या बड़े वो अपनी सीनरेटी से डर रहे हैं कि अगर हम इसे चोड़ के उधर जाएंगे तो हमारे जो पत है जो गरीमा है जो हमारी मुच्वारी लडाई है वो कतम हो जाएगी सर उम उख्चों को बचाने की चेकर में जुड़ने सब्सक्राइए का बिल्कुल उनके चवण यहां बंद हो जाएगा जाएंगा पैसे के जरिया बंद हो जाएगा सर यानि के प्रतिष्टा पाद मालिकान हग और पैसे जाजा जाए जाएगी उनकी जाजाए ज सबसे बड़ा दुकर बड़ी खुशी कबर यह सर जहां भी जा रहे हैं लोगों से जुड़ रहे हैं और आपकी दो-चार पाते जब उनके सामने रिपीट करते हैं एक्टम से मैं तो आपके बोलने की खनक से यह बता देता हूं कि आज आपने दसाद में जोड़े हैं जी सर्थ मुझे टीम उपिसमें डूटी मिली है सर और करीम तो सो आथ मी मिले जिनसे मैं करोना सेंटर पर काम कर रहा हूं उनके आपके बात करते हैं और में एक्टम जोड़ना सुरू कर देता हूं उनको सर बस्टीक ठीक बहुत अच्छा बहुत ब्रेशानदार लाल बात अब जाते हैं आपको देखे तो सारे अटिक हो जाते हैं आपको ट्रकेंगे यहां पर यह जितने भी ऐसे लोग जिनको अनरजी मिलती उनकी आपकी पांच मिले क्लास दिया करेंगे आपके तो चेरे पर क्या हूं पर चार गंटे मेरे अपने होंगे अब्युक्त कर आफे नेव वह जबाऊ जाती हैं और पेसे चरज करेंगे यह कर दो सकता हैं ट्रसंट्ट्ट्र मेंगें पैटके करते हैं और बताने वाले पर विश्वास नहीं करते हैं और उनके अंदर विश्वास ही बहुना होती है स्वार्त होगा और तीसरी बात यह सर जैसे साम होती है तो जोड़ते इसलिए नहीं है यहां जुड़ने की बात नहीं होरी यहां तो बहुत लोग जुड़ रहे हैं और सब तीसे जुड़ते जा रहे हैं जो सतर साल में हम अब तक जुड़े क्यों नहीं कौन हमको रोक रहा है उसकी बात करें थे आज को आपन एक आना वटा कि हमें इसमें खुष हैं सर तो अब उनको शूट लोग जो रहां है तो आप उनको यह पादो यह कहना कि भाइए आप इसमें खुष तो हो मगर सुर्फी नहीं है और सुखी नहीं रह सकते क्योंकि सुख तो मिले गहां नहीं तो खुशी में और सुख में बढ़ांतर है तरी के सार चलिए ठीक है होगे थैंकि वरी मासर आरके बहुत सर पताएं सर सर जेशा की मैंने पहले बताया था सर अच्छा पहले बता चुके हो आप सर सर जो किसान और मजदूर और मध्यंबर कोचवर्ग में अब सी में मुस्लिम में बिर दर रटकी कमी है ऊवी सी तो चाहता ही ऑगनाईज़ लिए है और सर एक दो सब्दों में जैसा बाजिस सब साथ ने बताया ऐसे बताओ आप अप सर सर वही बता लो जितने जितने वी तत्ति बता चुके है वो सेडूल काश में मजदूर वर्ग मद्दम वर्ग में आप डिवाइड कर लीजिए ओवी सी वर्ग तो अर्गनाइजड ही नहीं है मुसलिक वर्ग में में बिर्दर उटकी कमी है चलिए ठीक है सर अब जो मैं कानपूर जा रहा हूं और सर यह चपवाएं गुए पर्चे मैंने डियर सो पर्चे चपवाएं गुए सब का काम करने के लिए ही चपवाएं सर चलो बहुत बढ़ी है वेरी गुड इस पर डवने लिखा नहीं आपने लिखाया उपा समर संग न चित्रा धीर जी चित्रा धीर चित्रा धीर सर पताएं जी सर मैं सिर्फ इतनली कहला चाओंगी एक तो लोगों के पास समय क्या भाफा होता है दूसरा यह है कि उन लोगों को हम पर या संग कैली जिए या तटर साथ से जो हूं इसलिए वो करनेट नहीं होना चाहते हैं ओके मैंधी ओके थैंकि वरे माज़ी जहार वासींग सर पुर्वा सिंग सर पुर्वा सिंग सर बोलिए चंदु सिंग सर वाप बोलिये सबसे पहला करन तुम मैं आर्थिक हमारी नहीं है नहीं हम कारण ही पूछ रहे हम तो यह पूछ रहे हैं कि सतर साल से हमारे रहा है अब कर आप रोकने का करण यह मानते हैं कि हमारे पास पैसा ऑसे का कुई चिनता नहीं है और नहीं कोई नहीं रही वो तो पहले बता यहां गरीभी न है थिया पुछ पशाब और रोटी का यह जुड़ने की तो अलगे सब्सक्राइब ना है तो तो फिटी ठीठीक है ओक है सब्सक्राइबाद से बताएं सब्सक्राइब को जोड़ने से कौन रोक रहा है कौन रोक रहा है तो पहले तो सतर सालों से हमारा सवन संग नहीं था इब समठ संग है अब समठ संग में हम को कहते हैं और कुछ समस्या का समधान हो सकता है अब लिखू कि शंग नहीं था तीक शरोकिज़ंक यू आम महलाद सर बताएं सर जी मेरी बात यह मैं कहना चाहता हूँ कि जो आप कि क्यों नहीं लोग जुड़ते उसका कार्ण जो हमारा दे होता है कि बहुत सारे सोशियो कल्चर फैक्टर्स होते हैं अगा अगर द्री और्रैस नहीं करते तो यह हमारे लिए पॉसिबल नहीं होता और सेkंड़् पॉइन्ट है कि होनी जुरूरी है तो बेस्ट वेइए कि हम लोगों का कि ये कारन जाने कि हम क्यों नहीं जो रहे जो हमारा ब्लीफ सिस्टम है है वो इतना स्ट्रॉंग है कि उसमें से निकलना बहुत मुश्कल हो रहा है खास करके जहां पे बहुत सारे लोग एक जगा बैटे हैं इन थी मैं कि तो roz Marvel didn't need in ऩर गारी है हमारी थी के न सर मंगया उन्यारी द्नि descried कि अब रभी सिंध्य है वी विप भी क्रिकल एकटर जी है यह यह जिए ऐग्यानता मेरे साब से अध्यानता है जी जी लिए अध्यानता थेंग इवरे मच थी पाइल ली इसी को और एक ये ब्रहामनों का ये मोटे वाड़ा करम काई जो है ये निकरने देड़ा सर ये लिज़तने देड़ा हां जी ऑके थेंटी बहुत हुआ इसार दूब मैच तुम आगए क्या अपर विपलब पॉल्ब पॉल जी ऐसारि का परशने न सर्सटर समस् संहलोब नजुडत करता कमी कह prawूं लीडर्शिप जो ति ना सर उनकी इस पर पायादर्वाद रहा जो Δयुक्त अधिकारिक वह यह करें सब्सक्षेंас इम्हीं हुआ है जै uh और उनकी उचित वेवस्था दोई कारणा सर जैसी सर अब हमारे संग में हमानों आपके द्वारा समण संग इसमसर डेली जो भी चीज हो रही हो बताई जाती एक सब्तामा कि इतना वहां जुड़ गए और इसकी जो किलियर मलग इस पश्ट रहा है सब भारी चीज़े लोग कर रहे हैं पहले लोगों के विस्वास किया उसके बाद उनके साथ विस्वास गात हुआ इसी लिए नीगी जूड़े कर जूं ये समाज के लिए कुछ कर रहे हैं पर लिए ठीक है दलीप सामरिया जी तो नाम बढ़ते जा रहे हैं मैं सोच रहा हूं कि घंड़ खतम हो जाए ग्यारे बजने वाले दलीप सामरी जी बताएं सर जैभीम नमबवुदाई बोलिए सर मैं ये कहना चाहता हूं कि जो हम अगर स चीज की कमी है कि वो आज तक जो गुलामी की जंजीरों में जो जकड़े हुए ना और जिस कॉंफर्ट जोन में हैं अभी हो दो रुपए के लोग यहूं खाने वाले उसको छोड़ना नहीं चाहते हैं मैं चाहता हूं उसको छोड़के अगर अपना खुद का कुछ करना न जेंगे ढहिए ठीक है सार यैंक्व एरिमेंच शुरेंदर पर्ताप दी बताएं सर आब शुरिये बिद्धा सब्स प्रेंद्धे इसका जो है में तक आधिश है कि इसमें कारण जो आ रहे हैं वो है जो एक्टिटूड है और जो एगो है और अज Bennett मांसिक जो दृष्टकोर है इसकी कमी है मांसिक कमी है अज्यानता और एगो अज्यानता और अहांकार भी है शर ना चलो अब इस एशन को यहीं किलोज करते हैं और दो बात करते हैं पिर जो आज की एंगो दे देते हैं, जाल, आघर्वने मुद्दा कई अचूंकि दो सो साथ से 100 लोग जा चुके हैं, क्योंकि अब कमाल की बात ये है, कि दो अकल अठारे को कैसे चुटे गये, अगर सब के पास में एकका कमीं, दो दो कमीं, तिन, तिन कमीं, हो गई कि कोई व्यक्ति हमको रोकने वाला नहीं है कोई भी कहीं कोई व्यक्ति यह नहीं कह रहा है या कहीं कहीं ऐसा नहीं लिखा हुआ है कि आप ना जुड़ो या आपको ना जुड़ने का राइट आपको दिया नहीं किया है इसका मतलब जुड़ने में जितनी दिक्कत आ है वो हमारे सहीव के संदर हमारे मन के अंदर है या हमें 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 हैं कि मैं पहुट दूर करेंगे मगर जब सबस्य बात यह है कि सारी कम्य होने के बावजूत बी जब है किय सारी बताइर तो दोखेश 11 को को हम जुड कैसे गए मैंको कि यह कमियां कहां चली गई। आगर हमें ना जुडने का गुड होता मैं यह कमियां हमको रोक रही होती या कोई दिक्नगत होती तो हम 2 help18 को भी यह कमियां होती यह एको आहम ज्यानता यह साजी दो 1 लटारे को भी होती है जितनी भी चीछ बताई हैं वह पर्मनेंट रही है वह जैसे दो अप्राइल अठारे को एक साथ खतम हो गई वैसे ही वह खतम है अगर आप उनको खतम माने तो और ना माने तो साथ लेकर घुंद रहें इसलिए यह जो दिक्तत आ सारी है कि जो इतनी सारी बातें बताई हैं इतनी सारी बताते हमारे जोड़ने में बाधा नहीं है अगर यह सारी बातें जोड़ने में बाधा होती तो दो अप्राइल अठारे को जो चमतकार पूरी दुनिया में हुआ भारत में बिना किसी नेता के बिना किसी बहुत बड़े सिस्टम के ना ही उस समय संग था ना ही संग ठोन ने कि यह कहा कि खटे हो जाओ लोगों को एक चेतना जागी और लोगों को एक साथ छुटे चले गे उसका कारण ये था कि उनका अधिकार चला गया और उनकी जान खत्रे में आगी पिटाई होने का नंबर आ गया और एफाई एफाई कहीं आने नहीं थी तो लालच और भै दो कारण ऐसे होते हैं आदमी सारी चीजों को छोड़के और भै में और लालच में आ जाता है अगर सही तरहे के से ये व्यक्ति को बता उनको बतानी पड़ाई ही है कि हम बहुत संकट में हैं बहुत भ्यानख काल है दोkok आपरेल से भी ज्यादा भ्यानख काल है ये बात हम उनको समझा नहीं पा रहे हैं इसलिए ये सारी बातें जो आई हैं उन्ही बातों का नहीं चोड़ रहे हैं इनमेंसे कोई भी बात ऐसी नहीं है जो उर्स लालच और भैचे कहीं टशना कर दी हो किसी ने स्वार्थ कहा, किसी ने ये कहा, कितर्न फ़ायदा चाहिए, किसी ने कहा नौखी मिलने चाहिए, किसी ने कहा, कि वो लेल जेजी हो गया, किसी ने कि आलस हो गया है, सारी बाते बताइए है, this time गोंफर के दिक्कत आजाएगी यह सारी बात है जो बताई है इन पर सब लोग मरन करें चिंतन करें और सोचें और फिर यह देखें कि जोड़ने जोड़ने में बहारी व्यक्ति एक नहीं है एक भी व्यक्ति बहारी नहीं बताया किसी नहीं और नहीं यह कहा कि कोई व्यक्ति डंडा लेक के सबने वो कमी बताई हैं तो उस कमी को दूर कौन करेगा उस कमी को दूर करने के लिए कोई दूर से आदम नहीं आने वाला है उस कमी को दूर भी आप ही खुद करेंगे क्योंकि कमियां आपके अंदर है बहार वाला व्यक्ति हो तो उससे लड़ा जा सकता है मगर जब कोई बाहर है नहीं, कोई समुदाय बाहर है नहीं, कोई गुरु बाहर है नहीं, जो हमको जुनने से रोके, तो लड़े किस से, इसका मतलब हमें आपस में ठीक होना पड़ेगा, इसलिए हम कामयाब हो जाएंगे, और यही बुद्ध ने किया, बुद्ध कभी किसी व्यक्ति से एक भी कमी किसी महापर उसके अंदर नहीं थी, और इन मेंसे एक भी कमी कभी भी किसी, जो हमारा संत होता उसके अंदर नहीं थी, इसलिए वो जोड़ने में कामयाब रहे, इसलिए वो जोड़ने में कामयाब रहे, यह जितनी जितनी कमी आप निकालते जाएंगे, जितनी सामने वाले का मन बदलता चला जाता है आपके हाथ मैं सराब की बोतल होगी तो सामने वाला बिना पिया सराब की नस रूह कर देगा उसकी आँखों में नस आ जाएगा बिना पिया ठाइगा तो क्योंकर माहौर ऐसा बन गया है और आप अगर शराबी नहीं होंगे तो सामने वाला अगर पीए भी होगा तो भी आपके सामने ऐसा वेवार करेगा जैसे उसमें पी नहीं है यह आपके अंदर की टाकत है जो सामने वाले को बदल देती है और तुन बदल देती है इस टाकत का इस्तमाल करके जितना जोड़ेंगे जो जोड़ने में भी कामयाब नहीं हुएं वो भी कामयाब हो जाएंगे अगर इन सिद्धानत को इन नियमों को पालन करेंगे महापुर्स की ये बात जितनी भी है ये बड़ी काम की है कि आपका आचरण आपके जाने के से पहले पहुंच जाता है यानि आप किसी घर में जा रहे हैं और इस घर में जब यह पता चले के फ elaborत की आ रहा है तो फलानेमाठी का जो होता यानी जो आ मर्त जो पहने पहुंच जाता है जाता है इस एकी जाता है घाल तो उसके के लिए चाए बिकराथें रहां नास्ता कराने में अपने आपको गर्वाथित महसуст करते हैं कि हमने इसने हमारा कुछ खाया तो इस ने हमपेब्ध कार किया तो यह आचरन और यह वह वार आप को जीत दिला देगा और ये सारी कम्यां जो आपने आज बताई है सारी सारी ये कम्यां सब जानते हैं ये खुद ही दूर करनी है दूर करने का साधन वैसे तो बोधने बताया है बावा साथ ने बताया है बावा साथ ने बावा साथ ने बावा साथ ने बावा साथ ने बावा सा जाएगी तो फिर हम अपने काम को जल्दी से जल्दी अंजाम दे पाएंगे योग इंदर सर अब दी इसलाइजी सर ठीकर सबस्क्राइज अब है यह जुद आफ पांच हां सर ग्यारफ फांच होगे अपना माइक ओन करें सर और यार साब कोई साथी फर्स्टाइम जुड़ा है और परिच्चा नियुक्त जुरूर दें जिनका परिच्च नहीं वह अपना परिच्चे दें कोई भी शाथी पेरा परिच्चे की नहीं जाए यह इंजिनियर सबीज एहमद जी एक बार अपना नंबर देना प्लीज सुन रहे हैं तो मेरी आवाज सबीर हैमेद जी मिर्जापुर से अपना होते हैं मोबाइल नंबर परियार साब मैं दे दूँ आपको जी नाइन वन तिरी वन इसमें चैट बॉक्स मागिया है चलो मैं देख ले देख लेता हूं कोई ना अभी कोई प्रोफेसर जुड़ा हो जुड़े हैं कोई भी किसी कॉलिज से पॉलिज से युनिवेस्टी से कोई प्रोफेसर जो फर्स टाइम जुड़े हैं है वैस बैल जी चुड़े हुए है बहुत दिन से पोले नहीं वह रेटाइड प्रफेसर अडिटाइड भी हो कोई प्रस अपना प्रीचे दे दें से अगर मैं डॉक्टर मोहनला मेडिकल एजुकेशन से प्रोफेसर एंड हैड रेटाइड हुआ हूँ आप तो पहले से जुड़े हैं सर्थ यह सार और प्रोफेसर की आज था स्पेशल कि उस फिल्ड में हमारे प्रोफेसर युनिवेस्टी कॉलेज से हैं वो अभी वैसे बुद्दी जी वरग में है लेकिन इसमें आ नहीं रहे हैं या उनको समझा नहीं पारे हम थोड़ा सा वो इश्यू था नहीं इसमें एक बात मैं जो आप से शेयर करना चाहता हूं जी सर कि बहुत सारे लोग टीचिंग में इंटरस्ट नहीं रखते जी जी जैसे तो टीचिंग का जो प्रफेशन है वो जादा लोगों के साथ जुड़ा होता है और उसके साथ बहुत सारी आप ऐस एस सोशल एजेंट आप काम कर सकते हैं सोशल चेंज के लिए पर बहुत सारे डॉक्टर्स हमारे जो हैं वो इन सब्जेक्स को च्वा कम लोग हैं जो टीचंग में आना चाहते हैं है अगर आते हैं तो वो उनका पीचंग यो हती है वो उस का कोई बसिक जो होते हैं वो कई फालो नहीं होते हैं जुआ कि इन्ट जुषे हैं कि अगर कोई टीचिंग में आया थो डीचिंग एक्स्पीरियंस्स जो होते हैं जो ट्रेनिंग होती है वह बहुत इंपॉर्टेंट होती है बिलकुछ विरमें तो जो यूनिवर्श्टी है ज्टे-न्यू है कोलीजी जाए हर सहर में है तो उनके प्रोफेसर्स क्या कर रहे हैं पर पड़ ये था कि वो लोग आएं और इसको समझें अब काफी फोन भी किये थे आर लेकिन नहीं आते हैं वो लोग वही मैं कह रहा हूं लिन ये था इंजिनिंग और मेडिकल में तो प्रोफेसर्स सही बा हो जाता है इंट्रेस्टिन है हम वही बात का रहे है नहीं नौरमल और प्रोफेसर काफी शिक्षाविद्ध हैं यहां वह तो कम से को दूए यह को लेज्ज में पचिस पच्छिस तीस थिस भी हैं इस सीबी सी के नहीं यह तो हमारे भी बहुत ज्यादा मैडिकल में बहुत ज्यादा लोग है, ऐसा नहीं बात है, बात तो वह है कि उनका जो इंट्रस्ट है ना वो डिफेंट होता है थोड़ा सा, ना शोशल सिस्टम है ना उनको वो थोड़ा सा ज्यादा एक्टिव पार्टिस्पेशन कर सकते हैं, उन नहीं कर देंगा, अलाइट सब्जेक्ट से जो सर, मैं थोड़ा इंटर्फियर करूँगा सर, पर्यार सर, मैं सर अभी ग्यारे और बारे तारिकों में लखनव में गया था, केजी मेडिकल यूनिवस्टी में, तो फुशी तो इस बात की होती है कि वहाँ एक सो प्रोफेसर्स हैं सर, केजी एम यू में अपने, लेकिन सक्रिया नहीं, तो प्रोफेसर्स के कमी नहीं है, और सर, एक सो तीस जोंसर वहाँ पर OBC से है, और जो वहाँ की जो जर्नल एसोशीएशन है, के जी एम यू की, उसके जो सेक्रेटरी है, वो डॉक्टर संतोस कुमार है, प्रोफेसर टी बी एंड चेस्ट में है वो, तो मैं लगवग आदा घंटे बैठा उनके साथ, मेरे साथ डॉक्टर सुरेस बाबू भी थे, वो प्रोफेसर पैथलोजी हैं, तो लोगों की कमी नहीं है, लेकिन जो एक लोकल एक्टिविटी तो वो करते हैं अपने इस तर पर वहाँ, उसमें तो उनकी भूमी का काफी सरहानिय है, लेकिन चितना कंट्रिबूशन होना चाहिए, जो समाज के लिए जो एक exemplary काम होना चाहिए, तो वो अभी हम उनसे उम्मीद करते हैं, तो हमारे यूपी में प्रियास जारी हैं, और हमें ये बताते हुए बड़ा गर भी हो रहा है कि लखनव में इंडारेक्टली उन ल प्रोफेसर आनंद सरूप आये थे, प्रोफेसर आर्पी सिंह आये थे, ये दोनों के दोनों मेडिकल कॉलिज के प्रिंसिपल रहे हुआ, अब वो समण संग की मीटिंग में नहीं आ पाते हैं, या उनका कोई बहुत जादा एक्टिव कंट्रिबूशन समण संग के लिए न संग का का पहले बात तो क्या है कि लोगों को यकिन नहीं हो रहा कि हमारा संग भी है जि Ricky व高 Il एटना 80 हो चुका है अदो को सब्ले यकिन नहीं होता कि हमारा भी जिए फिर संग के नियम नको उच्छाल देते हैं अब आपको एक बात बताता हूं कि जब आप किसी बहुत बड़े अच्छे पड़े लेखे अपने आदमे से मिलकर उसको कहोगे नीचे बैट और प्राण्ठे हमें साथ कहा तो क्या फताई बड़ी मुश्किल से तो ऊपर बैठें बड़ी मुश्किल से तो क्या वोलते हैं मर प्रॉलम है पहले जाती है थी है लेकिन आप तो यह नोक्रियों की भी है ग्रेडिंग है और सब्सक्राइब है तो वह वह भी एक इश्व है सब्सक्राइब है इस वार आप से बुद्पूर्ण वाई हम यहां मरमन वाई हम दिल्ली में नहीं आप आप जो आज सब्जेक्ट जो लिया है बहुत इंपोर्टेंट सब्जेक्ट है मैं बहुत ध्यान से सुन रहा था और लोग के कारण भी सुन रहा था कि किन कारणों की वज़ा से हम जुड़ नहीं पा रहे है युक्रेंड के युद्ध से क्या इंग्लेंड की कैमरे खराब होगे कैसर नहीं ऐसा नहीं है कैमरा खुल देता हूं तो इसमें मैं बहुत ध्यान से सुन रहा था कि कौन-कौन से कारण है जिनकी वज़ा से हम जुड़ नहीं पा रहा है इतना समय हो गया है मैं अपने जीवन में जे दो तीन चीज़ बावसाब से सीखी हैं के वह एक तो हमारे समाज के अंदर मुख्टखोरी बहुत है हर चीज हम मुख्ट में चाहते हैं हर चीज हम मुख्ट में चाहते हैं दूसरा इग्नोरेंस बहुत है और उस इग्नोरेंस की वज़ा से ना हम किसी की इज़त करते हैं तो ना किसी से कुरुआ सकते हैं और इग्नोरेंस की वज़ा से हम एक दूसरे से जुड़ नहीं पाते तीसरा जो मैंने देखा है कि बैई जब किसी भी लोगों को अधिकार मिल जाते हैं तो जैसे मशली पानी की तब तक कदर नहीं करती जब तक पानी सूख नहीं जाता जा सूख नहीं पहा नहीं जाता फिर वो तडपती है वो ही हालात आज मेरे समाज की है कि सारे अधिकार जैसे जैसे जा रहे हैं अब थोड़ा वो तर्प रहे हैं उसी तर्प का एक नतीजा था जो दो अपरेल का आप एक्जम्पल देते हैं लेकिन हम कहते हैं कि बावासाब उनने पहले जोतिराव फूरे ने कहा था कि आज विद्या में नम मती गई तो वावासाब ने बहुत बड़ी बिद्या ली लेकिन वो हालात फिर भी नहीं बदले बावासाब को वहों इंसल्ट वह बावासाब का हुमिलेशन होता रहा तो बावाँ साभ इस स्टेज पे आये कि वे हमें बहुत se अधिकार मिलने चाहिए । उसलिए मैं ऐसे अधिकार इनको धूम और उन अधिकारों का ये परजोग और अपेजोग करके ये एक संग में आ सकेंगे लेकन हुआ क्या है कि जितना अधिकार हमें मिले वो फोक्ट में मिल गए हमने कोई मूवंट नहीं चलाई हमने कोई लडाई नहीं लड़ी इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ आपको भी पता है कि जो हम आज फल खा रहे हैं पके पकाए यह पोईड है मेरे पुर्खे के लगाये हुए हमने तो कोई पेड लगाया ही नहीं तो कहां से फल बच्चे खाएंगे तो इन चीजों को देखते हुए मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि जो लड़ाई है जीवन की वो सिर्फ रोटी मिल जाए इसी से निर्बण नहीं है हमें मान समान भी मिलना चाहिए हमें फ्रीडम भी मिलनी चाहिए कि हम किदर को जाना चाहें किदर को नहीं जाना चाहें ये भी एक बहुत बड़ी नीड है हमारी केवल हम खाते रहें पीते रहें इसी से काम चलता रहेगा ऐसा नहीं होने वाला आपने वेटनाम का नाम सुना होगा एक छोटा सा पिद्धी सा देश है जिसने सत्रा साल अमेरिका के साथ लडाई लड़ी और वो क्या करते रहे वो ह तीन हफते चार हफते के बाद एक मीटिंग करते थे अपने लोगों की एक संग की और सोचते थे कि कहां से हम गलत हो गया है और उसको फिर रवीव करते थे रवीव करके अपना टैक्टिक बदलते थे और टैक्टिक बदलने की वजए से अमेरिका कहीं बं और गिराता रहत था वो मूग कहीं और कर जाते थे अल्टीमेटली उन्होंने अमरिका को हरा दिया हरा दिया नहीं वहां से भगा दिया तो अगर हम भी इसी चीज़ को समझ गया होते कि किस तरह बावा साव ने इतनी बड़ी कुरवानी बच्चों की अपनी और अपने जीवन की दे कर हमें ज हम इकठे हों के विचार करते कि यह अधिकार इसलिए चला गया कि हम में जे कमियां थी और उन कमियों को रिमूब करते तो सेकंड अधिकार हम लुटने से रोक सकते थे पर हमने ऐसा किया नहीं बहुत सी है हमारे अंदर विजन नहीं है हमारे अंदर इनफीरिटी कंप्लेक है एक दूसरे के साथ हम जुड़ना नहीं चाहते और सदियों से हमें कोई बोलने का अधिकार था नहीं तो जैसे ही बोलने का अधिकार मिला तो हमने छोटे-छोटे संगठन बना के अपनी अपनी डफली बजानी शुरू कर दी अब उसके अंदर हमें लगता है कि हम बहु इनफीरिटी कंप्लेक्स है कि यहां मैं मंच पर बैठा हूं वहां जाके नीचे बैठ जाओंगा तो कैसे मैं कैसे करूंगा मैं मुझे कैसे टॉलरेट होगा जब तक हम एक मूवमेंट में नहीं आते जब तक हम एक धर्म में नहीं बनते मेरा जे माना है कि हम कभी भी इन चीजों उन्होंने धर्म इसलिए दिया था कि हम छोटे छोटे जो हमारी मान सकता हमारी जो छोटी-छोटी समस्यां हैं इनको बोलकर बड़ी समस्या को हम हैं जो राजनीती है जा सत्ता है ताके हम सवधान बचा सके सवधान को बचाएंगे तो हमारे अधिकार चाहिए एक दो मिनिट में चार मिनिट में इस पर आप डिसकेशन नहीं कर सकते हैं मैं तो एक ही कहूंगा कि हमारी ग्नोरेंस वीजन और हमारी इन्फीरिटी कंपलैक्स और हमारी मुरुखता जेस चार मेजर पाट्स हैं हमारे पेलियूर के जह भी नमो बुद्दा बहुत बहुत सादवाद सर आपका वैल सर आपने बहुत बहुत सादवाद आखे कोल दी एल सर जी सार एक कमाल की बात ये देखिए के सतर साल में हमारे लोगों को एक जरासी ये सोच नहीं आई कि अगर पूरे देश की समस्या है तो पूरे देश को एकटा होना पड़ेगा जी और किसी ने कुछ कोशिस भी की तो उसके विरोध में भी आगए ये पहला काम है देखिए आप सर जी सर जी एक सर जी एक चीज को आप ध्यान में रखिए कि जिन लोगों के पास सदियों तक सत्ता रही है और उनकी सुपरमेसी और उनकी जो वर्चस्व है वो हमारे सर पे टांड़ अप करते रहे हैं आप क्या समझते हैं वो बिना किसी स्ट्रगल और बिना किसी ब्रोता के ही आपको सत सता सारी दे देंगे तुनिवर्ट हो जाएगी सर अपना माना है जी बोलिए बह लिए सर हम तो यहां सत्ता की नी करते हैं ना सत्ता के वाइट कर रहे हैं हम तो दरसल क्योंद हैं उन्हें हमारे दमाग में डाला हुआ है कि सत्ता ले लो सत्ता ले लो सत्ता ले लो और सत्ता से सारा कुछ है बाद ना बावा साब ने ऐसा कहा ना बुद्र ने ऐसा कहा ना संतो ने ऐसा कहा और नहीं एक अच्छा जो जानकार होगा वो ये कहेगा वो ये कहता है कि सत्ना तो पैरों की जूती होती है, जब चाह जब बदल लो। अगर पैर सलामत हैं, आप पैरी नहीं चूड़े अपने, तो आपको पैर की जूती मिले, कहांसे दिक्कत है तहीं कि जिसके पैरी नहीं है, वो पैर जूती के लेके करेगा भीजाएन। और बा रही है कि हर ताले की चावी जो हमको बताया कि सत्ता है हर ताले की सत्ता नहीं है हर ताले की चावी संग है कोई भी काम करेंगे एकटा करेंगे तो काम बिगड़ नहीं सकता और इसके हजार सबूत हैं पूरी दुनिया के अंदर आज अगर आप देखोगे कि जो दुनिया में जितने भी लोग इखटे हैं, वो सम मौज करते हैं, और जो बिखरे हुए लोग हैं, वो उनकी मौज के लिए माध्यम बने हुए हैं, वो उनका साथ हैं, वो वहां से उनको मौज मिलती है, जो बिखरे हुए लोग हैं, तो तोटल जो यहां भी बात निगल के आई, और आप देखा होगा कि यहां इसने सारी लोगों ने यह नहीं कहा कि हमें किसी व्यक्ति ने रोका हुआ है या हमें किसी सामूने रोका हुआ है या कोई विरोधी हमारा है या कोई दुस्वन हमारा है या कोई ब्रहामन ने रोका हुआ है या ब्रहामनों ने रोका हुआ है या ब्रहा का नाटक हो रहा है सामने वाले का तो खामे का नाम हो रहा है एक भी व्यक्ति ने किसी व्यक्ति का दूसरे का नाम लिया ही नहीं यह यह कोई लिस्ट में में वही चेक करा था बार बार में कहरा था कि देखो भई अभी तक सब पर हमने तो ना अपने लोगों चेक किया ना अपने आप चेक किया वो दिक्कत आ गया हमारे साथ सबस्तों सबस्तों संगठन के विए यह संग में जुड़ा हुआ ऐसा कोई विए नहीं है जो किसी भी संगठन से लिए ना ओगा आर्गे बाउजी जी सर अब मैं आपके संटेंस को ठीक कर देता हूं इस संग्ठनों में जितनी मी लोग जुड़े हुए हैं वो मेरे बुद्ध के संग के पहले संग से जुड़े हुए हैं और वो सारे संग्ठन के व्यक्तिय हैं जो इन संग्ठनों में टुकड़े हो रखे सब्सक्राइब बात करें वो मेरे संग्टन के लोग है सर मेरी 35 है और मैं मैं आप से जुड़ा हुआ हूँ यानि कि मैं पहले किसी संग्टन से जुड़ा हुआ हूँ उसमें मेरे को कम्यार मैसूस हुई नहीं आपकी 35 है और आपके जो माता-पिता की माता-पिता की माता-पि थे वो मेरे संग से जुड़े हुए थे उनके टुकड़े होके आप संग्ठन में गए उसलिए ये संटेंस को ठीक करो आप के जितने भी संग्ठनों में लोग है वो मेरे संग्ठनों के लोग है मेरे संग्ठनों के लोग नहीं है आप ध्यान लखना मैं संग्ठन का कुछ कि सत्ता से होगा तो हमें यह बात कभी करनी नहीं है करनी भी नहीं चीज हमारी बात मानेंगे अब जिसको भी हम बात करते हैं थोड़े वह थिक ठाको उन तो क्या हो जाएगा हो तो साथ सकोरग है वो ऐसे ही करेगा जैसे और और सत्ता कर दी है कोई फरक नहीं होता है पर्यार सर जब जब भैस पानी में चली गई तो उन्हें कहा कि भाईया यह भैस अब स्रिलू काश्टोपी है जाके निकाल लो पंजाब के अंदर ठीक है और है जवाला लहरू में मैं डॉक्टर अबेटर का शो कर रहा हूं सब्सक्राद देखने आ जाओं वो बुला किसको रहा है अबेटरबादियों को उसके बोर्ट कौन है अबेटरबादी तो दरसल क्या है कि इनको किसी भी आज़ात में जागरत ना होने दें और इनका करते हैं वो सब भी काम करते रहते हैं मगर यहां जितनी भी कमियां बतागे गए वो ना केज़िवाल की बतागे गए ना वो कॉंगरेस की बतागे गए वो कमियां अपनी बतागे है कि हम यह जागरत नहीं है हम ही पारण है हम कोई समझ नहीं है तो समझ तो हमको यह आनी है और यह जो राजनीती का जो रोग है, यह हमारे लोगों नहीं लगाया हुआ है, जो ताला चावी ताला चावी हमारे दमाग में पिट कर दिया, शतर साल से हमको राजनीती का बशल पला दिया, राजनीती और दुस्मन दो सब्स ऐसे दमाग में पिट कर रखे हैं, कि वो जान संग ये जो ये कहता है उड़ी आ खटे होते हैं रही बात नहीं कर मिल्कुल ने मैं लेखे हूं सभिए जी बोलिये ड़ी मेरे स्बाआे होएं रभी मेंली जी बोली कुछ आए से आए से राए सोई माय जी एच्छा मैं सुन रहा था काफी सुना आप लोगों को और तेंक यू आपका पहले तो बहुत बड़ी आप अपने लिया है तो सत्तर साल में मैं यह आप बोलना चाहता था कि साथ अच्छी राम जी ने अकठे करने का एक माक्सित तो किया था और बहुत सारे लोग कठे भी होगे और करोड़ों लोग उनके साथ चले और उसके बाद जो मानवर कांशी राम जी के साथ हुआ जा उसके बाद जो भी अपनी मूवमेंट का हुआ बहुत सो भी जानते हैं कठे होने का है तो है लोगों के पास और लोग चाहते हैं पर जो अमानदार लिडिशेप हैं जो आगे लेकर जाने वाले हैं मानवबार काँची राम जी के बात मेरा ख्याल है वे बहुत कम लोग आगे आए जो अपने स्वार्थपने के उपर आट कर लोगों को साथ लेकर चल्दें तब अपना स्वार्थपना अपना गर रिजक हो स्माजिक हो जा कुश भी हो तो यह आप लोग ऐसे चलेंगे तो जरूर लोग सापता आएङगे ओर अब काफी जो है तो संगर्ठनों में लोग बंटे हुए इस दूसरे करना करते हैं जैसे कुछ लोग मुझे ने चाहते कुछ लोग और दूसरों को ने चाहते कुछ लोग वैल साथ का जा कुछ बाद दूसरे का नाम आएगा वो चले जाएंगे वो आ जाएंगे तो ऐसे लोगों में तोड़ा ईर खावी है तो एरका मेरा चाला वो तम की कमी है जा सम्झने की कमी है उसके पाद लोग जोड़ते जाएंगे और जुड़ेंगे जरूर और मेरा अपना मानना कि जैसे आप लोग काम करते हैं जब सम्झ हो गया तो जरूर एक साथ जुड़ेंगे वो तो जाबी नो मताई रभी भाए सर दो एंद्रेश घुटरी में तो ले पड़े हैं तकड़े इसमें आपकाफी आरी है उदर दानरी वादरी अरियाना के भी आरी है उदर ज्रीवाडी वह तकड़ी बारिस हो रही है वोले पड़े मताँ थाले ग्यारोज रात को सबसे पहली मिस्टेक तो हमारे ही है सर हमारे लोग स्कार्टिंग में पड़लिक तो गया सार अगर जैसे बाकी लोगों में होता है 3.5 परसेंट हो अपने बच्चों को शुरू से अपने संस्कार अपने कल्चर पे ट्रक्टिस कराते हैं हमने अपने बच्चों को जहां तक मैं जितने लोगों को जानता हूं अपने लोगों को वो खुद तो इन्वाल हुए सर मगर अपने बच्चों को उनने ना अपने मह गर के परिवार के लोगों को ही साइसे नहीं जोड़ पाए तो सबसे जरूरी है कि हम अपने बच्चों को बिल्कुल हमारी महापुरुशों की जो किताबे हैं उनके स्ट्रगल हैं वो बताएं और अपने साथ उनको भी इंवाउंग करें तो मैं अपनी बेटी को हमेशा उसक मैंने बुक्स लाके दिये कि वो जुड़े सर हम हमारी एज के लोग अभी एक्टिव हो रहे हैं या पहले भी एक्टिव हुए हैं मगर वो जो उनकी नेक्स जनरेशन है हम वो बीच में गैप छोड़ दे रहे हैं सर वो गैप फुल्फिल ही नहीं हो रहा है एक पीड़ी ज जाएंगे और आप देखिए का संगटित वही है जो रेगुलर मीटिंग करते हैं कंपल सरी सरी मीटिंग होनी ही चाहिए सर तो वह आपस में हम लोग क्या कि कंपल सरी रेगुलर मीटिंग नहीं करते हैं मिलको ऐसा लगता है कि यह भी एक बहुत बड़ा कारण है और कुछ स्टडी मेंने की है मैं चाहूंगा कि अपने जो कुछ खास लोग है सर उनको कुछ ट्रेनिंग की जरत है मेलको भी नहीं थी सर पहले मगर आपने वी एक चीज़ अनुगो किया होगा आपके पास एक चीज़ का प्रोड़क को यह प्रोड़क लेके पांच लोग आते हैं य उस दस्वे को आप मना क्यों नहीं कर पाते हैं क्योंकि उस दस्वे में कुछ डिफरेंट है उसके बताने का तरीका उसका सारा चीज अलग है आप दस्वे से आपने नो लोग को डिसेगरी किया मगर आप दस्वे से एगरी कर लेते हो जबकि आप वो एगरी करना नहीं चा आपका लेनी चाहिए जी सर्थ जी सर्थ आपका नमबर बोलना लग शाब अब मैं अल्रेडी हैं उतने को जोड़ा रखा है मेरे को आप मैडम का आपका निया मेरे पास अच्छा नाइन टू-फोर्टो जी रो नैने टू-फोर्टो जीरो नैने वन सिक्सवन यह मेरा ओफिशियल नमबर है इस पर मैं रहता हूं मगर दी कुछ पर्सनल डाकुमेंट्स ऐसा कुछ पेड़ना होगा तो एक और नमबर लिख लिए एट वन एट वन फाइफ फाइफ वाइफ सॉर्ज एक को बता रहा हूं एक दूसरा नमबर और बहुत सर्फों आपका भी हंक्टिया एक वन फाइफ जा रहा था है एक विनुट था जून हिए एट वन फाइफ फाइफ नाइन डी एट बन फाइफ फाइफ नाइन जीज़्ड डूश्ट डूश्ट डबल त्री एड एक अंक बॉस्ट पॉस्ट इसे पॉइंट से अपन चैद पर्सनली इपन टॉक करके बात कर सकते हैं उस पर तो वह हमको बहुत हेल्पूल सब्सक्राइब अगर बैक्ति क्लास कोई उसको अपने समझ संका कंसर्ट बताता है तो एक बड़ी समस्य आ रही है यानि हमें जो बड़ा अधकारी है अगर बू कई कंसर्ट बताता है तो बहुत सारे लोगों को ऐसा पर जल्दी कर लेते हैं तो यह सर समस्या है तो यदि हम फश्ट क्लास या जो अच्छे पदोपार हैं जिनको ज्यादा लोग फॉलो करते हैं अगर उनको अपने कंवेंश कर लिया या उनको सम्झाने ही पूस सबसे लास्ट कमिनिटी है वो सबसे लास्ट रो है वो यह सबसे लास्ट में आएंगे वो इसलिए उनको तो जड़ा बेंडिंगे जब देखेंगे नैं कि अब यहां पर मतलब स्ट्रेंट अच्छी हो गई वो तब आई लोससे पहले दिया वहां वो लास्ट लाइन है सर्वो लास्ट लाइन है तो ट्राय करना है सर्व मैं रोच कोशिश करता हूं जिकिसी दिन बिल गया तो किसी दिन चार गंटे- सब्सक्राइब करने की कोशिश करता हूं ठीक है सक्सेजरेट है अभी पंदरा दिन में और मिसस्ट लोग तो जोड़ दिया है कभी कभी फ्रस्टेशन भी आता है कि हम लोग का रिस्पॉंस नहीं आ रहा हूं जैसे कि आप मेडिकल में लग लग लाइन होती है तो आपकी पॉल्चे है सर जैसे ने रजना का राइस्बेंट बोल रहा हूं मिसस्ट ने पीएसडी किया एड्यूकेशन में और मैं एक्ट्रोंग माइनिंग इंजिनियर हूं और क्या है कि जो मैं आपको बता रहा था ना सर प्रिलीव सिस्टम और कि साइकलोजिकल भी साइकलोजिकल कुछ स्टडिया ऐसी आई है कि किसी को आप करवा सकते हैं तो उसको आपको साइकलोजिकल कॉनसेट को यूज करना पड़ेगा करती है तो अपने लोग को जो जो अपने स्पोक्स हैं ऐसा नहीं कि वो काम नहीं कर रहे हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं यदि उनको थोड़ा सा प्वाइंट टच या कुछ थोड़े बुद कॉंसर्ट बताया जाए एक चलो होता क्या है आपको यह जाना है कि जैसे हम किसी से टाइम लिया तो हमको कि बते जाते हैं बगते जाते हैं रख यदि वो पॉजिटिव नहीं है आपकी बात सुनने के लिए यह आपको जच कर रहा है आना चाहिंग उसके लिए बौड़ी लिंगुच्ट के कुछ शाइंस होते हैं सर यदि वो उसका दिमाग आपकी तो आपको स्टार्टिंग से ही पता कर लेना है कि यदि आत्मी पॉजिटिव है आपकी बात सुनने के लायक है कि नहीं डॉक्टर्स लोग बहुत अच्छे से जानते हैं हमारे ब्रेन में केमिक दिला होता है सर वो फ्लाइट और फाइट मौट पर वर्ट करता है आपने जैसा ही बोलना शुरू किया वो देखता है कि उसके बिलीव सिस्टम के साथ तो आपके कॉंसेट मैच कर रहे है कि नहीं यदि वो मैच नहीं कर रहे है तो आपके सारे सिगनल को वहीं ब्लॉप कर देगा वो आपके टाइम बेस को हम बत कीजिए नॉटमल बात करके वहां से निकट जब आपको असा लगेगा कि वह पॉस्टिव है तब आप उससे बात कीजिए यह फंडा बहुत इफेक्टिव भी बहुत काता है और मार्केटिंग वाले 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 वहां पर इस चीक को सिखाया जाए सब्सक्राइब बात कर रहे हैं वो पड़े लिखे लोगों की है जो आपको समझते हैं लेकिन हम बात कर रहे हैं उन सभी लोगों को जिनको संकी जुरूरत है हमारे अंदर वो ट्रेनिंग नहीं है कि यह हम और्ड़नेरी से ओरर्ड़नेरी आदमी को भी यह समझा पाएं कि उसको संकी क्यों जुरूरत है अगर वो हम समझा पाए अगर हम उसमें सफल हो गए तो जैसे देखिए कि इट पर रख दो तो कोई वो जुड़ती नहीं है जब तक उसके अंदर सीमेंट नहीं डालता तो इसी तरीके से अगर हम देखें कि आदमी आदमी से तो हमें ट्रेनिंग की जुरूरत है हमें एक एक आदमी को पर्खने की जुरूरत नहीं हम मैस मतलब मीडिया में अगर जाकर अपना पॉइंट ऑफ इस्टैबलिश कर पाए कि संग की क्यों जुरूरत है संग की एपसेंस में हमें क्या नुकसान हो गया संग में यह सब समझाने के कारण एक आदमी दूसरे आदमी से जुड़ेगा और जिस दन हम जुड़ेंगे तुपान आ जाएगा हमारे लोगों का जैविम नहीं हुद्दा है पर उससे नहीं काम चलेगा तो थोड़े लोग होंगे हमें तो हर एक को टीचर बनाने लाग को टीचर जल्दी से जल्दी तंसेफ जो समझने हैं डॉक साफ ड्क रिविए सिंग सार आप जम्रात्री करते हैं नहीं सर मैं डॉक्टर रंजन साफ को भी सुना और यह अलील वांट करें सर ही यह मैडम का नाम है डॉक्तर रंजन करें हम अपना काम करें, अपनी सीमाओं के अनुसार काम करें, ये बड़े और छोटे का जो अंतर है, ये तो नैचुरल है, कुछ रहता ही है अगर हमारा समर्पन है, अगर हमारा व्यक्तित्व सही है, तो बड़े भी मानते हैं और छोटे भी मानते हैं. मैं इस बात को मैंने प्रैक्टिस किया है अपने जीवन में और लगभग 40 वर्सों से बड़े भी समझते हैं, छोटे भी समझते हैं, लेकिन काम करने का तरीका अल अलग होता है, हमें निराशावादी एटिट्यूट नहीं अपनाना चाहिए, अपने काम को निरंतर करते रहना चाहिए, आलोचना कम करें और अपने काम को निरंतर निरंतर बढ़ाते रहें, सफलता ना मिले, ये हो नहीं सकता, तो धन्यवाद सर, आप सभी लोगों ने सफर्केंने डंका करने अभी थोड़ी देरों थे बहुत बहुत धन्यवाद, शुर्रात्री, धंड़ात्री सविको घंड़ात्री, तभी को घंड़ात्री, नमुद्दाइ, जह बित जव में जएघे को घंड़ात्री, नमुद्दाए always जह बित सब्स professionals दाना थे ते चाहि जैसा लगता है कि धमरात्री तो सभी कर रहे हैं लेकिन जाने को कोई भी तैयार नहीं है आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सबी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्हीं की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेन गच्छामी संगं सरनं गच्छामी उन्हीं पी बुद्धं सरनं गच्छामी उन्हीं पी बुद्धं सरनं गच्छामी उन्हीं पी धम्मं सरनं गच्छामी भूतियं पी नम्मं सर्णं गच्छानी, भूतियं पी संगों सर्णं गच्छानी, ततियं पी बुद्धों सर्णं गच्छानी, ततियं पी गुतम सर्णं गच्छामी ततियं पी धम्मं सर्णं गच्छामी ततियं पी गुतम सर्णं गच्छामी ततियं पी धम्मं सर्णं गच्छामी साथम, साथम, साथम झाल झाल